Welcome to my channel SK knowledgeclass। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा क्लास 10 का द्विघात समीकरण का सवाल। तो ध्यान से इस वीडियो को आपको देखना है लास्ट तक। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिएगा। सवाल कर रहा है यदि बहुपद x square minus नौ एक्स प्लस ए के शून्यकों का गुणनफल 8 है तो a का मान होगा। ऑप्शन भी दिया है दोस्तों, ये a का मान पूछ रहा है, ठीक ना, यहाँ जो a है इसका मान पूछ रहा है। तो समीकरण हमें क्या दिया है दोस्तों, समीकरण दिया है एक्स स्क्वायर माइनस नौ एक्स प्लस ए, ठीक ना। तो इसमें देखिए ए, ए बराबर क्या होता है, एक्स स्क्वायर का जो गुणांक होता है वह ए होता है, तो नहीं कुछ तो एक है, ठीक, नहीं कुछ तो एक है। और बी बराबर होता है एक्स का गुणांक, तो एक्स का गुणांक माइनस नौ है। उसके बाद सी बराबर होता है अचर पद जो लास्ट में दिया रहे, ए है तो ए हो जाएगा। हमें क्या कह रहा है कि शून्यकों का गुणनफल 8 है, ठीक ना, ध्यान से समझिएगा, शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों, शून्यकों का गुणनफल, गुणनफल यानी कि अल्फा इंटू बीटा। शून्य क्या होता है, द्विघात बहुपद का दो ही शून्यक होता है, अल्फा और बीटा। तो शून्यकों का गुणनफल यानी कि अल्फा इंटू बीटा भी लिख सकते हैं। तो अल्फा इंटू बीटा बराबर सूत्र होता है C by A, C by A. और अल्फा इंटू बीटा हमें दिया है, शून्यकों का गुणनफल कितना है, 8 है, बराबर सी बाय ए, सी, सी के जगह क्या है, ए है, बटे ए, ए के जगह क्या है, नहीं कुछ तो एक है। अब गुना कीजिए, यहाँ नहीं कुछ तो एक है, आ, ए गुना ए, एक करेंगे तो ए बराबर आठ एका आठ, यानी कि आंसर क्या हो गया, ए बराबर आंसर आपका 8 निकला। तो 8 कहाँ पर है, 8 सी पे है, सी राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरह का सवाल अगर आपको दे एग्जाम में तो इसी प्रकार आपको बनाना है। हो सकता है शून्यकों का गुणनफल ना दे के शून्यकों का योगफल दे दे, इसको भी ध्यान से समझ लीजिए। कहीं कहीं देता है शून्यकों का योगफल, योगफल यानी कि अल्फा प्लस बीटा, इसी को कहते हैं शून्यकों का योगफल। इसका सूत्र होता है माइनस बी बाय ए, ठीक ना। अल्फा इंटू बीटे का, अल्फा इंटू बीटा का सूत्र होता है C by A, alpha plus beta का सूत्र होता है माइनस बी बाय ए। इसी पे बैठा देना है अगर आपको यहाँ शून्यकों का योगफल दे दे तो। कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम उनका रिप्लाई तुरंत देते हैं। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑन कर लीजिए।